आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ Goan स्टाइल में breakfast में बनने वाली Sungtachi bhaji, prawns bhaji. ये झींगा की मसाला ग्रेवी है, इसमें आलू डाल के बनाया जाता है और इस भाजी को सर्व किया जाता है ब्रेड यानी कि पाव के साथ में। बहुत ही सिंपल और टेस्टी recipe है। आप लोग चाहो तो इसे पूरी के साथ में, पके हुए चावल के साथ में या फिर रोटी के साथ में भी खा सकते हैं। तो फटाफट से इस recipe को बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने पंद्रह medium size के झींगे लिए हैं, इसे मैंने अच्छे से साफ़ करके धो लिया है। आप लोग चाहो तो इससे छोटे साइज़ के झींगे भी ले सकते हो। इसमें हमें डाल देना है स्वाद अनुसार नमक। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे रख देंगे रेस्ट के लिए करीबन पंद्रह से बीस मिनट। यहाँ पे मैंने एक medium size का आलू लिया है, इसका छिलका निकाल के अच्छे से धो के हमें इसे टुकड़ों में कट कर लेना है। बहुत मोटे साइज़ के टुकड़े नहीं करने हैं, medium size के टुकड़ों में इसे कट कर लेंगे। अगर आप लोगों को इसमें और एक सब्ज़ी ऐड करनी है तो इसमें डाल सकते हो, जैसे कि cauliflower, फूल गोभी इसमें थोड़े से आप लोग ऐड कर सकते हो इस कड़ी में। तो इस तरह से मैंने देखो इसे अभी कट कर लिया है और इसे हमें तुरंत डाल देना है पानी में ताकि इसका कलर चेंज ना हो जाए। यहाँ पे मैंने दो प्याज लिए हैं, ये medium size के प्याज है। इसका छिलका निकाल दिया है और इसे मैं अभी लंबाई में कट करके लेने वाली हूँ। इन दोनों प्याज को हमें रफली स्लाइस करके लेना है। इस प्याज को हमें बाद में भुनना होगा। ये प्याज हमें यूज़ करना है मसाला पेस्ट बनाने के लिए। तो इसे अभी रख देंगे साइड में। यहाँ पे हमें और एक प्याज लेना है, ये भी medium size का प्याज लिया है। इसका छिलका निकाल के हमें इसे बारीक टुकड़ों में कट करना है। कढ़ी बनाने के वक्त हमें इस प्याज को यूज़ करना है। तो इसे मैं अभी बारीक टुकड़ों में कट करके ले रही हूँ। अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो या फिर मेरे चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। यहाँ पे मैंने छोटा टुकड़ा अदरक का लिया है, इसे मैंने टुकड़ों में कट कर लिया है। चार लहसुन की कलियाँ ली है, आप लोग चाहो तो अदरक और लहसुन की जगह पे इसका पेस्ट भी ले सकते हो, करीबन आधा चम्मच। थोड़ा सा हरा धनिया लिया है, इसे मैंने अच्छे से धो लिया है और इसे टुकड़ों में कट करके ले रही हूँ। आप लोग चाहो तो इससे थोड़ा ज़्यादा हरा धनिया भी ले सकते हो। यहाँ पे मैंने नारियल को स्क्रेप कर लिया है और ये आधे कप से थोड़ा ज़्यादा है, करीबन दो टेबलस्पून एक्स्ट्रा है। कढ़ाई मैंने रख दी है गैस पे गर्म होने के लिए। अब हमें इसमें डाल देना है थोड़ा सा Cooking oil. जो प्याज को स्लाइस करके रखा हुआ था वो इसमें डाल देना है, साथ ही में इसमें अदरक और लहसुन भी डाल देंगे। प्याज को हमें अच्छे से भून लेना है, थोड़ा सा लाइट ब्राउन होने तक इसे भून लेंगे। गैस के फ्लेम को मैंने मीडियम रखा है और इसे लगातार चलाते हुए हमें इसे भून लेना है। प्याज यहाँ पे अच्छे से भून गए हैं, लाइट ब्राउन हो गए हैं। अब हमें इसमें डाल देना है स्क्रेप किया हुआ नारियल।
नारियल को भी हमें अभी अच्छे से भून लेना है लाइट ब्राउन होने तक। तो इसे भी हमें लगातार चलाते हुए इस तरह से भून लेना है। नारियल और प्याज अच्छे से भून गए हैं। अब हमें गैस के फ्लेम को ऑफ़ करके इस पैन को रख देना है साइड में पूरी तरह से ठंडा होने के लिए। अब हमें भुने हुए प्याज और नारियल को डाल देना है मिक्सर जार में। साथ ही में इसमें पानी डाल देंगे। जितनी पानी की ज़रूरत पड़ती है इस मसाला पेस्ट को पीसने के लिए उतना पानी इसमें डाल देना है। एक चम्मच Garam masala डाल दिया है और आधे चम्मच से थोड़ा कम हल्दी का पाउडर। मैं इसमें इमली डालना भूल गई थी तो थोड़ा सा इमली इसमें डाल देनी है। आप लोग चाहो तो टमाटर भी यूज़ कर सकते हो। मसाला को मैंने अच्छे से पीस लिया है, बारीक पेस्ट हो गया है तो इसे अभी रख देंगे साइड में और फटाफट से इसकी कड़ी बना लेते हैं। कढ़ाई गरम हो गई है, मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा Cooking oil. बारीक कट किया हुआ प्याज डाल देना है और इसे सॉफ्ट होने तक भून लेंगे या फिर ट्रांसलूसेंट होने तक इसे अच्छे से भून लेना है। गैस की फ्लेम को मैंने लो ही रखा है। प्याज यहाँ पे अच्छे से भून गए हैं, सॉफ्ट हो गए हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ आलू। अगर आप लोग इमली की जगह पे टमाटर यूज़ करना चाहते हो तो आलू डालने से पहले टमाटर डाल दीजिएगा और फिर उसे आपको अच्छे से पका लेना है सॉफ्ट होने तक। उसके बाद ही इसमें आलू डाल के इसे सौटे कर लेना है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ पानी। तो आलू पकाने के लिए जितनी पानी की ज़रूरत पड़ती है उतना पानी इसमें डाल देना है। थोड़ा सा नमक डाल दिया है मैंने और अब इसे हल्का सा मिक्स करके हमें ढक के रख देना है आलू पकने तक। बीच में इसे एक बार ज़रूर चेक कीजिएगा। आलू यहाँ पे सॉफ्ट हो गए हैं, अच्छे से पक गए हैं। जितना मैंने पानी डाला था उतने पानी में ही आलू अच्छे से पक के तैयार है। अब हमें इसमें डाल देना है prawns, झींगे, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। करीबन एक मिनट तक इसे हमें पका लेना है। बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि कढ़ी पकने के वक्त भी ये जो prawns है, झींगे, ये और पक जाएंगे। तो हमें इसे हल्का सा मिक्स करके लेना है। अब हमें इसमें डाल देना है मसाला का पेस्ट। जो भी मसाला इस मिक्सचर जार में लगा हुआ है उसमें पानी डाल के हमें पेस्ट को अच्छे से क्लियर कर लेना है और उस पानी को कढ़ाई में डाल देना है। पहले इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, उसके बाद ही हमें इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट करनी है। अगर आपको गाढ़ी चाहिए तो कंसिस्टेंसी गाढ़ी रखिएगा और पतले चाहिए तो थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर लेना है। मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ।
इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हमें इसमें डाल देना है स्वाद अनुसार नमक। नमक डालते समय हमें इतना याद रखना है, झींगे को भी यानी कि prawns को भी नमक लगा के रखा था और आलू पकाते वक्त भी नमक डाल दिया था। तो इस कढ़ी को एक बार टेस्ट कीजिएगा, उसके बाद इसमें डाल देना है हमें नमक। अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे लो फ्लेम पे हमें पाँच मिनट तक पका लेना है। बीच में एक बार इसे मिक्स कीजिएगा। पाँच मिनट हो गया है, इसमें अच्छा सा उबाल आ गया है। अब हमें इसमें डाल देना है बारीक कट किया हुआ हरा धनिया। ये जो prawns की bhaji है, यह भी बनके तैयार है। आप लोग चाहो तो इसे तुरंत सर्व कर सकते हो या फिर आठ से दस मिनट के बाद में। जैसे जैसे कढ़ी ठंडी हो जाएगी, वैसे ही गाढ़ी होती जाएगी। अगर आप लोगों को मेरी recipe पसंद आई हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ में। इस recipe को ट्राई करने के बाद मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए recipe के साथ में। Thank you so much for watching my video till the end. Take care and bye bye.